नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, जिंदगी में हमेशा आपको मुस्कुराने की वजह नहीं मिलेगी, लेकिन साथियों आपकी मुस्कान, आपकी मुस्कान दूसरों के मुस्कान का वजह जरूर बने। हाँ, एक बात और कहना चाहता हूं, आदमी छोटा हो या बड़ा इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये आदमी की सोच छोटी है या बड़ी इसे बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। जरा सोचिएगा इस बारे में। ओम नमो नारायण। मकर राशि की साढ़ेसाती का अंतिम चरण, समय और काल चक्र की मशीन पर विशेष यात्रा पर चर्चा कर रहा हूं मैं। मकर राशि की साढ़ेसाती का जो अंतिम चरण है वो समय चक्र और काल चक्र की मशीन पर जो विशेष अलौकिक यात्रा है इस पर चर्चा कर रहा हूं। प्रिय मित्रों, साथियों, 17 जून 2023 को कर्म फलदाता परम न्यायाधीश दंडाधिकारी शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में दूसरे भाव में मकर राशि वालों के लिए वक्री हुए। मित्रों साथियों, मकर राशि वालों के लिए ये साढ़ेसाती का अंतिम चरण है और जब ये वक्री हुए तो मैंने विशेष रूप से राशिफल का वीडियो Gurumantra With Daati Maharaj पे डाला। बहुत सवाल हैं, बहुत क्वेश्चन थे। सोचा कि समय चक्र काल चक्र की मशीन पर मकर राशि की जो अंतिम साढ़ेसाती की जो विशेष अलौकिक यात्रा, इस पर और चर्चा। मकर राशि वालों के लिए जो साढ़ेसाती ने वो बहुत खास है, क्योंकि लग्नाधिपति राशि अधिपति धन भाव में संचरण कर रहे हैं और मूल त्रिकोण राशि में संचरण कर रहे हैं और वहां दूसरे भाव में ये वक्री हो गए। ये तीन मूल कारण है, क्योंकि मूल त्रिकोण राशि में प्रत्येक ग्रह उत्तम फल देता, त्रिकोण यानी 1 5 9, तो त्रिकोण को अति शुभ माना गया है। तो मूल त्रिकोण राशि में कुंभ में शनिदेव का विराजना, फिर उसमें वक्री होना और तीसरा धनभाव में संचरण करना, वक्री अवस्था और शुभ विराजमान, तो चेष्टा बल बहुत बढ़ गया। अधिक प्रभावशाली फल देने की स्थिति में शनिदेव इस समय है और अवस्था भी दीप्त अवस्था है। दीप्त अवस्था में शनिदेव संचरण करे। कोई भी ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि में संचरण करता है तो दीप्त अवस्था में संचरण करना है। और साढ़ेसाती को लेकर बहुत सी चर्चाएं आपके साथ लोगों ने करी और मैं सुनता भी हूं। आप पर साढ़ेसाती का क्या प्रभाव रहेगा, पूर्णता वैदिक विश्लेषण में वीडियो Gurumantra With Daati Maharaj पर मैंने डाला है। क्या प्रभाव रहेगा आपके लगन, आपकी नाम राशि के आधार पर, मैंने पूर्णता आपको समझाने का प्रयास किया।
लेकिन उसके बावजूद भी बहुत फोन कॉल आए मेरे पास कि DaatiMaharaj कुंभ राशि में शनिदेव वक्र हो रहे हैं और वक्री शनिदेव का मकर राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मित्रों और साथियों, मेरी आराध्य देव की चर्चा है, मेरे संपूर्ण जीवन के आधार है और भारत के भाग्य और कर्मेश शनिदेव, और मेरे लिए मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। राष्ट्र हित में चलिए आप लोगों के साथ समय चक्र और काल चक्र की मशीन पर मकर राशि की अंतिम साढ़ेसाती के जो चरण की जो अलौकिक यात्रा है इस पर आ रहा हूं। सच में ये यात्रा समय चक्र की यात्रा है। इस यात्रा में मकर राशि वालों को लोग जीवन की जो सुखद और आनंददायक परिवर्तन की ओर लेके जा रहा हूं। समय हमेशा गतिशील है साथियों। समय कहता कि मैं कभी नहीं रुकता, ना मैं कभी ठहरता, क्योंकि मैं परिवर्तनशील हूं। मैं मनुष्य के जीवन में रूपांतरण परिवर्तन लाता हूं। किसी के लिए अच्छा बनकर आता हूं उसके कर्मों के आधार पर, और किसी के लिए बुरा बनकर आता हूं उसके कर्मों के आधार पर। तो यह अच्छा और बुरा मैं नहीं हूं साथियों, आपके द्वारा किए गए कर्म मुझे बनाते हैं अच्छा, क्योंकि मैं विभिन्न ग्रहों के अवलोकन करके, जो ग्रह आपके कर्मों का अवलोकन कर रहे हैं उन ग्रहों के जो कर्मों का अवलोकन का चिट्ठा मेरे पास आया है, आपके किए गए कर्मों के विपुल भंडार में से किस कर्म को कितना और किस प्रकार भुगतना है, यह काम है मेरा। ज्योतिष में समय के कारक काल दंडनायक शनिदेव है, और शनिदेव न्याय देने से कभी नहीं रुकते, किसी के लिए नहीं ठहरते। वे मनुष्य के जीवन में परिवर्तन लाते हैं और उसके द्वारा लाए गए परिवर्तन आपके कर्मों के आधार पर होते, अच्छे और बुरे नहीं होते। शनिदेव एक समान सभी के लिए गतिमान, वो तराजू लेके खड़े हैं, लेकिन सभी पर एक जैसा प्रभाव नहीं देते। आपकी जन्म कुंडली में आपके निजगत कर्मों के आधार पर शनिदेव कहां विराजमान है, उस आधार पर फल प्रदान करते हैं। क्या दशा है, क्या अंतर्दशा है, किस अवस्था में शनिदेव विराजमान है आपकी जन्म कुंडली। यदि वास्तव में दशा और अंतर्दशा अनुकूल नहीं है और शनिदेव आपके निजगत कर्मों से प्रतिकूल अवस्था में विराजमान है तो कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन ये जो समय चक्र की यात्रा है, इस यात्रा को समझिएगा। जो आपका साढ़ेसाती का अंतिम चरण है मकर राशि वालों, इसको समझिएगा। काल दंडकारी शनिदेव है और शास्त्रों में चर्चा है कि मानव के किए गए कर्मों के विपुल भंडार में किस कर्म को कितना और किस प्रकार भुगतना, ये काम शनिदेव है। शनिदेव पास्ट में लेके जाएंगे, भूतकाल में लेके जाएंगे। यहां समझना होगा, मैंने बात समय चक्र की करी है और आपके साढ़ेसाती का अंतिम चरण है, थोड़ा सा समझ लीजिए, जीवन की बहुत सी समस्याओं का समाधान मिल जाएगा।
क्योंकि शनिदेव एक ऐसे देवता है जिन्हें सीधा सीधा काल से जोड़ा गया है। पास्ट लाइफ में जो हमने कर्म किए उन कर्मों का निर्धारण कैसे होगा ये शनिदेव के ऊपर निर्भर है। सत्रह जून को सत्रह जून 2023 को रात्रि दस बजकर बावन मिनट पर शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में राहुदेव के नक्षत्र शतभिषा के दूसरे चरण में वक्री हुए। जरा ध्यान दे, घटना घटित होने के समय यानी रात्रि का बारह बजे का पूर्ण अर्धरात्रि के आसपास का समय, अमावस्या का दिन, धरती पर अंधकार, अंधकार में सर्जन, अंधकार में रहस्य, अंधकार में गहरी साधना, साधना में हम अहंकार को और अंधकार को मिटाते हैं। एक बीज जब अंकुरित होता है ना, धरती का गहन अंधकार होता है। एक जीव जन्म लेता है तो उस, उसके आसपास भी गहन अंधकार होता है और जठरा अग्नि से बाहर आने का समय होता है। शनिदेव अंधकार के प्रतीक है, इसलिए सर्जन, साधना और रहस्य इसके प्रतीक भी शनिदेव है। शनिदेव का दिन शनिवार, राहुदेव का नक्षत्र शतभिषा, और राहुदेव और शनिदेव को समान ग्रह माना है, शनि सम राहु। और उसी नक्षत्र में शनिदेव का वक्री होना और अधिक बलवान बना रहा है। और मूल त्रिकोण राशि मकर राशि वालों के लिए शनिदेव लगन और दूसरे भाव के स्वामी होकर अपनी मूल त्रिकोण राशि में धन भाव में वक्री हो रहे हैं और वहां संचरण कर रहे हैं। लगन आप है साथियों, आपका व्यक्तित्व है, आपकी हेल्थ है, आपकी सोच है, आपकी, आपका अपना एक जीवन शैली आप है, आप स्वयं है लगन। और दूसरा भाव है धन, आपका बैंक बैलेंस, आपकी जीवन भर की कमाई, आपकी वाणी, आपका स्वाद, आपका कुटुंब, आपका समाज। अब चूंकि शनिदेव वक्री अवस्था में दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं, क्या प्रभाव रहेगा? बहुत ही शुभ अवस्था में है, तो धन भाव में वृद्धि होगी। और शास्त्र ये कह रहा है कि शनि जहां, शनिदेव जहां विराजते हैं उस घर में वृद्धि करते हैं, और इस समय शुभ अवस्था में विराज रहे हैं। बृहस्पति देव से त्रिएकादश संबंध भी है, तो जहां बैठेंगे वहां भी वृद्धि करेंगे और जहां देखेंगे वहां भी वृद्धि बहन करेंगे। धन भाव में वृद्धि होगी, जीवन के महत्वपूर्ण हिस्से आपके बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। जीवन का दूसरा ऐसा महत्वपूर्ण हिस्सा आपका स्वास्थ्य है, क्योंकि इस समय बहुत अच्छी अवस्था में विराजमान है, स्वास्थ्य का लाभ भी मिलेगा। पहले दे निरोगी काया। जीवन का जो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा वो स्वास्थ्य, उसमें भी आराम मिलेगा। आपके लिए दोनों ही धन और लगन के स्वामी हैं, तो बल्ले बल्ले है भाई। शनिदेव का वक्री होना आपके धन और स्वास्थ्य दोनों में वृद्धि करेगा। धन संबंधी समस्याओं का समाधान मिलेगा, या धन संबंधी जो परेशानी थी, जो कष्ट था, उसमें कमी आएगी, धन की आवक बढ़ेगी, बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी होगी, आर्थिक परेशान से मुक्ति मिलेगी, आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी, एक से अधिक लाभ स्रोतों की प्राप्ति के साथ लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। कर्जे लेने की स्थिति जो चल रही थी, आप कर्जे देने की स्थिति में आएंगे। स्वास्थ्य संबंधी कोई पुरानी समस्या है उसे धीरे धीरे निवारण होगा और अच्छे स्वास्थ्य की ओर अग्रसर होगी। ये जो शनिदेव दूसरे घर में है उसका फल बता रहा हूं। मूल त्रिकोण राशि, देखिए त्रिकोण को वैदिक ज्योतिष में, जैमिनी में, हर विधा में, चाहे वो कृष्णामूर्ति हो, चाहे जैमिनी हो, चाहे नाड़ी ज्योतिष हो, चाहे वैदिक ज्योतिष हो, त्रिकोण बहुत शुभ माने गए हैं। और त्रिकोण में विराजमान त्रिकोण राशि यानी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में विराजमान होकर शनिदेव की तीसरी पूर्ण दशि चतुर्थ भाव है। और मेष राशि को देखेंगे, यहां अवस्था बड़ी शुभ है, स्थान बल भी मिला, राशि बल भी मिला। यहां अपनी राशि मूल त्रिकोण राशि, अब वो अपनी शुभ दृष्टि हो गई वहां पर, क्योंकि बृहस्पति से त्रिकोण तो अच्छे लाभ के संकेत में। दूसरा काल पुरुष की कुंडली में चौथा भाव कर्क राशि है। कर्क राशि में बृहस्पति देव ऊंच के हो जाते हैं। बृहस्पति देव और शनिदेव का जो त्रिका संबंध है, साढ़ेसाती की अंतिम चरण जो अंतिम ढैया में पौबारा पच्चीस का संकेत दे रही है। मकर राशि वालों के लिए आर्थिक पक्ष, धन को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर, घर को लेकर, गाड़ी को लेकर, परिवार को लेकर, ये शनिदेव का वक्री होना उत्तम लाभ का संकेत दे रहा है। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग, वाहन सुख में बढ़ोतरी, प्रॉपर्टी सेल परचेज में एक से अधिक अवसर प्राप्त होंगे, भूमि संबंधी कार्य में मुनाफा मिलेगा, अपने घर का सपना, घर में कोई बढ़ोतरी, रेनोवेशन या नया कंस्ट्रक्शन, ये भी होगा। आर्थिक मोर्चे पर गोचर उत्तम परिणामों का संकेत दे रहा है। घर परिवार का माहौल अच्छा रहेगा, मन की शांति मिलेगी, लेकिन प्रयासरत अवश्य रहे, क्योंकि कर्म के कारक है शनिदेव। मामला कर्म का, कर्म यदि नहीं करोगे तो गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। कर्म मन लगा के करना है, तभी सपने साकार होंगे। दूसरे भाव में विराजमान शनिदेव सप्तम पूर्ण दशा सिंह राशि अष्टम भाव को देखेंगे। अष्टम भाव यानी जीवन का कोई बहुत बड़ा परिवर्तन, रूपांतरण, ऑकल्ट। इस समय यदि आप अध्यात्म की ओर जाना चाहते हैं, साधना की ओर जाना, ज्योतिष की ओर बढ़ना चाहते हैं, आपको मिलने वाले लाभों में बढ़ोतरी होगी। अकस्मात लाभ मिलेंगे, चाहे धन हो, चाहे यश हो, चाहे कीर्ति हो। साथियों, अनुभव पर विश्वास ज्यादा करता हूं और मेरा हमेशा अनुभव यह कहता है कि जब भी कोई ग्रह देवता परिवर्तन करते हैं उसे पूरी सृष्टि प्रभावित होती है। मनुष्य तो इस सृष्टि का एक छोटा सा अंश है, प्रभावित जरूर होगा। जब हम प्रभावित शब्द इस्तेमाल करते हैं ना, उसमें हमारे लायक करने लायक कुछ ज्यादा नहीं रहता है कि वो तो प्रभावित होना ही है, उस पर आपकी या मेरी या किसी और की रोक टोक नहीं है। तो ऐसा नहीं कि मैं आपसे कह रहा हूं कि आप ज्योतिष पढ़ेंगे, आपके भीतर में स्वयं इच्छा जागृत होगी कि जो चलो ज्योतिष को पढ़ ले, चलो साधना की चले, चलो रहस्य की चले, कोई खोज भी नहीं करे। इस इस तरह की भावना आपके भीतर आएगी। अष्टम भाव आयु का है, शनिदेव आयु के कारक भी है। दूसरे भाव में विराजमान शनिदेव की सप्तम दृष्टि आपके कारक भाव को है, शुभ मानने, शुभ बनाने का प्रयास करेगी। पीड़ाओं से मुक्ति मिलेगी, पिछली समस्याओं से मुक्ति मिलेगी, चाहे वो कारोबार को लेकर हो, चाहे नौकरी को लेकर, चाहे रिश्ते को लेकर हो, चाहे समाज या परिवार को लेकर हो। पीड़ा में कमी आएगी, समस्याओं में कमी आएगी, नौकरी में सकारात्मक बदलाव आ सकता है।
आवास पर में बदलाव हो सकता है, हर समस्या से मुक्ति मिलेगी। लेकिन फिर मैं वही बात दोहराऊंगा, कर्मों पर ध्यान देना होगा कि किस प्रकार के आप कर्म कर रहे हैं, उसी प्रकार का अधिक लाभ या कम लाभ आपको मिलेगा। सफलता के मद में रस्तों को दिन दरकिनार करोगे, रस्तों की रिश्तों की कदर नहीं करोगे, अनावश्यक बात भी और तर्क से नहीं बचे या रिश्तों में पवित्रता नहीं रखी, तो भाई ये शनिदेव है, कर्मों का फल देते, इस बात का ध्यान रखेगा। एक बात और है, अष्टम भाव पैतृक संपत्ति अनअर्न्ड मनी है, जिसमें आपकी मेहनत नहीं, दूसरों का धन है। पैतृक संपत्ति, पैतृक संपत्ति का लाभ मिलेगा या फिर कहीं से रुका हुआ धन मिलेगा। आपने मेहनत करी, आपने परिश्रम करा और किसी ने आपका पैसा रोक लिया, वो मिल सकता है। या ससुराल से धन मिलेगा, क्योंकि अष्टम भाव ससुराल भी है। यह अलग बात है, थोड़ा मिलेगा धीरे धीरे, अभी ढाई साल है भाई, टेंशन मत करिए, मिलेगा, मिलेगा जरूर। अकस्मात धन प्राप्ति का अवसर मिलेंगे, रोजगार के साधनों में बढ़ोतरी होगी, अनावश्यक सरकारी मामलों परेशान से मुक्ति मिलेगी, अध्यात्म रुचि अच्छी रहेगी। दूसरा भाव मूल त्रिकोण राशि कुंभ है, उसमें विराजमान, दूसरे भाव में विराजमान शनिदेव दसम दृष्टि से ग्यारहवां भाव यानी वृश्चिक राशि को देख रहे हैं। ग्यारहवां भाव यानी आपकी आय है, आपका लाभ है, आपका सोशल नेटवर्किंग, आपकी इच्छाएं हैं, तो शनिदेव आपको कर्मों का लाभ अवश्य देंगे। अपने सोशल सर्कल की सहायता से आपको लाभ मिलेगा। प्रशासनिक पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, राजनीतिक क्षेत्र में वर्चस्व बढ़ेगा। दसवीं दृष्टि कर्म की दृष्टि है, जिस भाव पर दृष्टि वहां कर्मों की आवश्यकता है। यदि आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, संघर्ष करते हैं, जिस भी क्षेत्र में आप हैं तो आपको वहां लाभ मिलेगा। अपनों, अपने मित्रों से अच्छे संबंध बनाए रखना बहुत जरूरी है। जिस सर्कल में आप रहते हैं उस सर्कल के साथ ईमानदारी बहुत जरूरी है। राजनीति के क्षेत्र में बहुत जरूरी कि वफादारी और राज, पार्टी के प्रति ईमानदारी बरते। प्रशासनिक अफसर हैं तो सरकार के प्रति आपकी लॉयल्टी होना चाहिए। अपनों से बड़ों से अच्छा संबंध बनाकर रखे, आपकी इच्छा उससे पूरी होगी, कार्यों में सहजता आएगी, राजनीतिक सफलता मिलेगी। लेकिन शनिदेव हर कार्य मेहनत, परिश्रम और ईमानदारी मांगते, अपने कार्यों के प्रति ईमानदारी अवश्य होनी चाहिए। दामन सफलता जरूर चूमेगी मकर राशि वालों। एक बात और कहता हूं, प्रोग्राम की शुरुआत मैंने कही थी ना कि समय कभी रुकता नहीं, ठहरता नहीं। ठीक उस प्रकार शनिदेव न्याय देने के लिए किसी के लिए रुकते नहीं, ठहरते नहीं है। लेकिन समय और शनिदेव जो एक भिन्नता है वो ये है, समय तो चला चलता जाता है, चलता जाता, रुकने उसे रोकने की ताकत किसी में नहीं। लेकिन शनिदेव आपके जीवन में एक ऐसा समय जरूर लेकर आते हैं जहां से आप, आप जीवन की नया रास्ता दे सकते हैं। ये वही समय है, इस समय आपका शनिदेव आपको एक मौका दे रहे हैं, क्योंकि वक्री अवस्था में, वक्री अवस्था में समय चक्र की राशि और काल चक्र की राशि क्यों गई कि वो दूसरे भाव का तो फल देंगे ही देंगे, एक भाव पिछले का भी फल देंगे।
जिस भाव में इस समय विराजमान है उसके पीछा वाला भाव यानी लगन भाव का फल भी देंगे। दो भावों का फल शनिदेव देने में सक्षम है। शनिदेव आपके लिए अवसर लेकर आए अपने कर्मों को सुधारने का, अपनी गलतियों को पहचानने का। उन गलतियों को पहचान कर जीवन में दोबारा वही गलती नहीं हो, इस प्रयास को आप बढ़ाए, मेहनत करें, परिश्रम करें और सही मार्ग चुने। शनिदेव आपको संकेत देना है। अपना आप मार्ग बदल सकते हैं, ये सौ परसेंट आप पर निर्भर करता है। जो पिछली बार गलती हुई जीवन में वो अब दोबारा नहीं हो, ये शनिदेव से। क्योंकि शनिदेव, मैंने क्यों कहा आपको कि ये जीवन चक्र की यात्रा है, ये समय चक्र की यात्रा है, ये राशि चक्र की यात्रा है, और ये यात्रा अपने आप में बड़ी अलौकिक है, बड़ी अद्भुत है। शनिदेव जब इस, इस, इस यात्रा में आपके साथ चार नवंबर तक रहेंगे, आने वाले कई सालों की नींव को मजबूत कर जाएंगे साथी। तो यह अवसर है आपके पास। शनिदेव लगन का तो फल देंगे ही देंगे, मान सम्मान यश कीर्ति में वृद्धि करेंगे, थॉट प्रोसेस को बहुत मजबूत बनाएंगे। लगन और धन भाव, ये दोनों भाव आपके प्रभावित हो रहे हैं और ये अपने आप में बड़ा अलौकिक है, क्योंकि समय चक्र काल चक्र की मशीन पर शनि जब दो भावों का फल देता है ना, तो यह अद्भुत होता है। तो अवसर है आपके पास साढ़ेसाती के अंतिम चरण में कुछ ऐसा करें कि आने वाला समय सुदृढ़ हो और जीवन की संपूर्ण परेशानियों का आपका निवारण हो। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, शनिदेव दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं। तीसरी दृष्टि चतुर्थ को देखेंगे, सप्तम दृष्टि दसम को देखेंगे, जहां बैठे हुए सप्तम दृष्टि से अष्टम को देखेंगे, सप्तम दृष्टि से अष्टम को देखेंगे और दसम दृष्टि से आय भाव को देखेंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में आपका वर्चस्व बहुत अच्छा बढ़ेगा। और साथ में आप ये देख लीजिए कि लगन का फल भी, क्योंकि जब वो वक्री होते तो पिछले घर का फल भी देते हैं, तो थाली में परोस के भी मिलेगा। लेकिन अत्यधिक आत्मविश्वास अहम से बचिएगा, गरीब को मत सचाइएगा, अपने विश्वास को मजबूत रखिएगा, आवरण से दूर रहिएगा। ये साढ़ेसाती आपको अद्भुत देगी। और चार नवंबर तक आपके लिए शनिदेव का ये जो प्रभाव है अपने आप में बड़ा अलौकिक है, बड़ा अद्भुत है और बड़ा ही लाभकारी है। हाँ, अब आप कहेंगे सब हम उपाय क्या करें? मकर राशि वालों, सरल उपाय बताने जा रहा हूं जी, वो बड़े अद्भुत है। साढ़ेसाती में अंतिम चरण में यदि ये इन उपायों का आप सहारा लेते हैं तो आपकी सोच बड़ी सकारात्मक, शनिदेव की कृपा बरसेगी। सबसे पहला उपाय का आप गाय को निरंतर श्रद्धा अनुसार हरा चारा जरूर डालें। हर रोज सुबह और शाम अपने घर में सरसों का तेल का दीपक जलाइए, तीन माला या फिर श्रद्धानुसार एक माला ओम ह्रीम श्री पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः, और साथ में शनि पतन नाम स्थिति ओम शम शनिश्चराय नमः, ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कले प्रिया कंठ की चात तुरंगी महिषी अजा ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप करने से जीवन खुशियों से भरा रहेगा। हर रोज या शनिवार दिन बाजरे का आटा, शक्कर बोरा श्रद्धा अनुसार दरदरा बाजरे का आटा, शक्कर बोरा सुबह या शाम श्रद्धा अनुसार सात मुट्ठी या सात किलो चींटियों को डालना बड़ा उत्तम रहेगा। मित्रों साथियों, श्रावण प्रारंभ होगा चार जुलाई से। दस जुलाई को श्रावण का पहला सोमवार है और इस बार आठ सोमवार के उनसठ उनसठ दिन का श्रावण है अधिक मास की वजह से। प्रत्येक सोमवार को भगवान शिव का रुद्राभिषेक आप जरूर कर लेना, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। गरीब को भोजन का दान देना उत्तम रहेगा। हर शनिवार को गरीब को भोजन का दान दीजिएगा, आपके लिए बहुत अद्भुत रहेगा। शनिवार दिन सूर्यास्त के बाद सवा किलो सरसों का तेल किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को आप दान में दे दिया, ऐसे व्यक्ति को दान में दो जो बहुत गरीब है और उम्र साठ साल से अधिक है, विश्वास करेगा कैरियर में, कारोबार में, व्यवसाय में उन्नति के उत्तम अवसर मिलेंगे। शनि की साढ़ेसाती का समय चक्र और काल चक्र की मशीन पर ये अंतिम अलौकिक यात्रा है आपकी, और शनिदेव आपका कल्याण करेंगे। हाँ, गरीब की सेवा करिएगा, पवित्रता के साथ ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करिएगा, जीवन आपका खुशियों से भरा रहेगा। मित्रों साथियों, साढ़ेसाती की अंतिम चरण मकर राशि वालों के लिए समय चक्र काल चक्र की मशीन पर जो अलौकिक यात्रा थी, ये मेरा निजी आंकलन था, मेरा कोई दबाव नहीं है। लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहूँ, भय भ्रम भ्रांति से बाहर आइए, फॉल्स इल्यूजन से बचिए। शनिदेव बहुत ही उत्तम अवस्था में संचरण करेंगे, लाभ मिलेगा, धन मिलेगा, वैभव में बढ़ोतरी होगी, वर्चस्व बढ़ेगा, राजनीतिक सफलता मिलेगी। कैसे भी मिले, कहीं ना कहीं से सहयोग जरूर मिलेगा और सफलता जरूर मिलेगी। न मना रहे। फिर भी ये मेरा निजी आंकलन था ग्रह नक्षत्रों की गणना पर। ना भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क शक न उपनयन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, क्योंकि आंकलन मेरा और मेरे से भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि DaatiMaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है DaatiMaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें DaatiMaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि DaatiMaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।